में आपका स्वागत है, मैं हूं आपके साथ शिखा मेहरोत्रा। शुरुआत करते हैं बुलेटिन की। उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण गड़बड़ी का आरोप लगातार छात्र लंबे समय से आंदोलन कर रहे हैं। इसको लेकर चार दिसंबर दो हज़ार इक्कीस अभ्यर्थी मुख्यमंत्री आवास की तरफ बढ़ रहे थे, जिसको लेकर पुलिस ने लाठीचार्ज किया। साल दो हज़ार उन्नीस में यूपी बेसिक शिक्षा परिषद ने उनहत्तर हजार सहायक शिक्षा भर्ती परीक्षा का आयोजन किया था। बाईस से तेईस हजार सीटों पर आरक्षण नियमों का पालन न करने का आरोप लगाया गया। आंदोलन कर रहे छात्रों का कहना है कि इस भर्ती प्रक्रिया में ओ बी सी वर्ग के कैंडिडेट की कुल सीट अठारह हजार पांच सौ अंठानवे थी, जिसमें से उन्हें सिर्फ दो हजार छह सौ सैंतीस सीटें ही मिल गई हैं। तो उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती मामले में लाठीचार्ज किया गया है। मांगों को लेकर लंबे समय से प्रदर्शनरत हैं शिक्षक और अपनी मांगों को लेकर लगातार सरकार तक अपनी बात पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं। वहीं बीती शाम भी इसी तरह से एक मंजर देखने को मिला, जहां कैंडल मार्च निकालते हुए नजर आए अभ्यर्थी, लेकिन उन पर पुलिस द्वारा लाठीचार्ज किया गया। आपको बता दें कि सी एम आवास तरफ जा रहे थे, मार्च निकालते हुए, कैंडल मार्च निकालते हुए सी एम आवास तक जा रहे थे ये सभी अभ्यर्थी, जब उनके ऊपर इस तरह से लाठीचार्ज किया गया। उत्तर प्रदेश में उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती में आरक्षण गड़बड़ी का आरोप लगाकर लंबे समय से छात्र प्रदर्शन कर रहे हैं, आंदोलन करते हुए अपनी बातों को सरकार तक पहुंचाने की कोशिश कर रहे हैं और रोजगार की मांग कर रहे हैं। और इस खबर पर हमारे साथ ज्यादा बातचीत के लिए संवाददाता अजहर जुड़े हैं। तो अजहर, हम सबसे पहले ये जानना चाहेंगे कि जो अभ्यर्थी हैं उनकी मांगे क्या हैं?
जी बिल्कुल शिखा, आपको बता दें जो ओ बी सी वर्ग है उसमें आरक्षण को लेकर वो लगातार प्रदर्शन कर रहे हैं, जिसके इस दौरान उन्होंने विधानसभा और बी जे पी कार्यालय और S C S C E R T office के बाहर भी धरना प्रदर्शन किया। और अगर कल शनिवार रात की बात करें तो जो अभ्यर्थी हैं वो कैंडल मार्च करते हुए मुख्यमंत्री आवास की ओर जा रहे थे और इस बीच भारी मात्रा में वहां पर पुलिस बल तैनात था जो उन पर जमकर लाठी चार्ज की और इसमें कई अभ्यर्थी जो चोटिल भी हुए हैं। जी शिखा।
जी, तो एक तरफ सरकार बात भी नहीं सुन रही है, सिर्फ आश्वासन देके टाल देती है, और जब प्रदर्शन कर रहे, शांतिपूर्ण प्रदर्शन कर रहे, उस पर जब इस तरह से लाठी चार्ज की जो प्रक्रिया की गई, क्या कहेंगे लोकतंत्र में ये कैसे दिन देखने को मिल रहा है जहां पे एक इंसान प्रदर्शन भी नहीं कर पा रहा है?
जी बिल्कुल शिखा, आपको बता दें जो अभ्यर्थी हैं उनका साफ तौर से ये कहना है कि जो शिक्षा विभाग वो हमारे मामले को लेकर तो जैसा कि अभ्यर्थी कर रहे थे और इस तरह से लाठीचार्ज उन पर की गई है, ये कहीं ना कहीं एक बहुत गलत बात है और सरकार को इस मामले को लेकर सरकार का कोई भी प्रतिनिधि या शिक्षा विभाग का कोई भी प्रतिनिधि अभ्यर्थियों से उन्हें बात करनी चाहिए। जी
जी अजहर, जिस तरह से देखा गया है कि बीजेपी जिस तरह से सत्ता में आई है, प्रदर्शन के दम पर ही आई है, कई प्रदर्शन आंदोलन किए हैं बीजेपी ने भी, और उन्हीं के कार्यकाल में इस तरह से देखा जा रहा है कि काफी प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं, वो चाहे ये शिक्षक भर्ती के हो या फिर जो है बाकी भर्तियों को लेकर हो, स्वास्थ्य कर्मियों के भी प्रदर्शन देखने को मिल रहे हैं। तो इतने जो प्रदर्शन हो रहे हैं, क्या ये सत्ता पलट सकते हैं?
जी बिल्कुल, आपको बता दें लगभग सभी विभाग इस वक्त प्रदर्शन कर रहे हैं और अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं। शिखा, आपको बता दें एक इसकी खास वजह यह भी हो सकती है कि अभी लगभग दो से तीन महीना बचा है चुनाव में और ऐसे वक्त पे जैसा कि हमने सभी ने देखा कि कृषि कानून को लेकर जैसा कि कानून जैसा कि जो किसान थे वो लगभग आंदोलन कर रहे थे पिछले कई महीनों से और अब तो कृषि कानून वापस भी कर लिया गया है, तो कहीं ना कहीं जो और लोग हैं जो अपनी मांगों को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं उनके अंदर ये बात जरूर है कि चुनाव नजदीक है, ऐसे में जो प्रदर्शन जोरों से करने पे कहीं ना कहीं सरकार उनकी बातों को मानेगी और अपने फैसलों को वापस लेगी।
जी जी अजहर, विपक्ष भी अब इस पे हमलावर हो गया, सभी विपक्षी दलों के भी ट्वीट सामने आ रहे हैं, लगातार निशाना साधते हुए बीजेपी में नजर आ रहे हैं, क्या कहेंगे इस पे?
जी बिल्कुल, आपको बता दें जैसा कि कल सपा मुखिया अखिलेश यादव ने भी इसको लेकर ट्वीट किया, जिस तरह से अभ्यर्थियों पे लाठीचार्ज की गई और बर्बरता की गई पुलिस द्वारा, इसको लेकर अखिलेश यादव ने भी ट्वीट किया और आप सांसद संजय सिंह ने भी इसको लेकर ट्वीट किया। वहीं तमाम तरह के विपक्ष के जो नेता हैं इसको लेकर और तमाम प्रदर्शनकारियों की तरफ से उन ट्वीट किया जा रहा है उनको लेकर और सरदार पे सरकार पर निशाना साधा जा रहा है।
जी
जी
जी जिस तरह से संजय सिंह का ट्वीट सामने आया है कि ये सत्ता पलट सकता है, जिस तरह की कल लाठीचार्ज हुआ है उससे जो है बीजेपी का सत्ता पलट सकता है, तो क्या इसमें सच्चाई नजर आ रही है? क्योंकि प्रदर्शन तो बहुत देखने को मिल रहा है यूपी में और सरकार बात करने को तैयार नहीं है, और अगर एक आध बार बात होती है तो सिर्फ आश्वासन दे के टाल दिया जाता है।
देखिए, बिल्कुल जैसा कि देश का जो युवा है आज वो प्रदर्शन कर रहा है, जैसा कि युवा देश का भविष्य होता है और वो प्रदर्शन कर रहा है और सरकार किसी भी तरह से उनकी बात मानने को तैयार नहीं, ये कहीं ना कहीं बीजेपी के लिए दो हज़ार बाईस चुनाव के लिए कहीं ना कहीं काफी नुकसानदेह साबित हो सकता है।
जी, तो एक तरफ रोजगार, जहां साढ़े चार साल में साढ़े चार लाख रोजगार देने का दावा कर रही है सरकार, और सबसे ज्यादा रोजगार को लेकर ही, वो स्वास्थ्य महकमे में हो या फिर पुलिस भर्ती हो, जितनी भी भर्तियां हैं सबसे ज्यादा रोजगार को लेकर इस समय आंदोलन चल रहे हैं, तो हम ये कह सकते हैं कि बड़ा मुद्दा बन सकता है विपक्ष के लिए।
जी बिल्कुल, आपको बता दें जो युवा वर्ग है वो काफी नाराज है और अपने रोजगार के लिए और अपनी तमाम मांगों के लिए वो प्रदर्शन कर रहा है, चाहे वो शिक्षक भर्ती हो, चाहे वो दरोगा भर्ती हो, तमाम ऐसे मुद्दे हैं जिसको लेकर अभ्यर्थी प्रदर्शन कर रहे हैं और युवा वर्ग काफी नाराज है। तो दो हज़ार बाईस में चुनाव के लिए बीजेपी के लिए काफी बड़ी चुनौती बन सकता है और विपक्ष के लिए ये काफी सफल मुद्दा बन सकता है और उनके लिए अब ये तो आने वाला समय ही तय करेगा।
जी बिल्कुल, बहुत बहुत शुक्रिया हमारे साथ जुड़ने के लिए और तमाम बातचीत के लिए। इस खबर पर हमारे साथ संवाददाता अजहर जुड़े थे। तो जिस तरह से उनहत्तर हजार शिक्षक भर्तियों के ऊपर लाठीचार्ज किया गया है, इसके बाद से ही राजनीति गर्मा गई है और जिस तरह की तस्वीरें बीते शाम की देखने को मिली है, कई अभ्यर्थी इसमें घायल हुए हैं और अब विपक्ष भी इस पर हमलावर हो गया है। अलग अलग राजनेताओं के, अलग अलग विपक्षी दलों के ट्वीट सामने आ रहे हैं जो कि इसको गेम चेंजर बता रहे हैं। ये भी बता रहे हैं कि इससे सत्ता पलट हो सकता है और युवा नाराज है। अखिलेश ने भी नारा दिया है कि इस बार सब कहे, सारे युवा के लिए अपील की गई है कि भाजपा को नकारे। तो तमाम इस तरह के जो ट्वीट सामने आ रहे हैं और सरकार को घेरा जा रहा है। तो जिस तरह से युवा के ऊपर ये अत्याचार हुआ है, कहीं ना कहीं इसका असर भी आगामी चुनाव में देखने को मिल सकता है। इस बुलेटिन में फिलहाल इतना ही। तमाम खबरों के लिए देखते रहिए prime TV.